हेलो ट्रेडर्स, मेरा नाम है शुभम और स्वागत करूंगा आप सभी का हमारे चैनल Shubh Kadam में। तो दोस्तों, इस video में देखने वाले कि धन के TradingView Platform में हम किस तरीके से Limit Order लगा सकते हैं। तो हमें सबसे पहले T V dot Dhan dot co इस वाले वेबसाइट पे आ जाना है और वहां पर हमारी लॉगिन इंफॉर्मेशन डाल के लॉगिन कर लेना है। तो जैसे हम यहाँ पर लॉगिन कर लेंगे, कुछ इस तरीके का इंटरफेस हमारे सामने दिखेगा। अगर आपके पास धन का ट्रेडिंग अकाउंट नहीं होगा तो आप सिंपली ओपन कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में आपको फ्री अकाउंट ओपनिंग की लिंक मिल जाएगी, ठीक है। तो जैसे हम यहाँ पर लॉगिन कर लेंगे, कुछ इस तरीके का इंटरफेस हमें दिखेगा। यहाँ पर से हम वॉच लिस्ट भी मैनेज कर सकते हैं। यहाँ पर तीन डॉट पे क्लिक करके जो भी स्टॉक में आपको ट्रेडिंग करनी है या फिर Limit Order लगाना है, वो स्टॉक यहाँ पर वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर ऐड बटन पे क्लिक करके, और यहाँ पर हम एग्जाम्पल ले लेते हैं कि भारत पेट्रोलियम का। भारत पेट्रोलियम में मुझे यहाँ पर एक Limit Order लगानी है। जैसे कि मेरी एनालिसिस क्या बोलती है, अभी ये स्टॉक जो है वो 307 पे ट्रेड कर रहा है, पर मुझे लग रहा है कि ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव है, प्राइस यहाँ पर नीचे आ सकती है, फिर यहाँ पर से ऊपर जा सकती है, और मैं इसे सिर्फ डिस्काउंट प्राइस पे ही बाय करना चाहता हूँ। तो उस वाले कंडीशन में अगर हमें यहाँ पर, हम यहाँ पर बाइंग के भी Limit Order लगा सकते हैं, सेलिंग की भी Limit Order लगा सकते हैं। हम यहाँ पर बाइंग का एग्जाम्पल ले लेते हैं। तो उसके लिए हमें यहाँ पर दो ऑप्शंस मिलते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हो कि ये जो रेड कॉलम और ब्लू कॉलम, ये सेल मार्केट और बाय मार्केट का यहाँ पर ऑर्डर का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर भी क्लिक करके हम लगा सकते हैं। अदरवाइज दो एरो के सिंबल आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। यहाँ पर हम क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके की ऑर्डर पैनल हमारे सामने ओपन होगा। तो अब यहाँ पर देख सकते हो कि हमें यहाँ पर दो ऑप्शंस मिलते हैं। हम यहाँ पर सेलिंग का भी लगा सकते हैं, बाइंग का भी लगा सकते हैं। फिलहाल हम यहाँ पर बाइंग का एग्जाम्पल लेने वाले। देन हमें यहाँ पर नीचे, अ, ऑर्डर टाइप्स देखने को मिलते हैं। यहाँ पर हम Limit Order सिलेक्ट करेंगे और जो भी प्राइस पे आपको बाय करना है वो प्राइस यहाँ पर डाल देना है। जैसे कि हमने यहाँ पर बात की, ये अभी 307 पे ट्रेड कर रहा है, मुझे लगता है कि ये 304 तक आ सकता है, इसलिए मुझे ये 304 के लिमिट प्राइस पे ही बाय करना है। तो मैं सिंपली क्या करूंगा, यहाँ पर 304 डाल दूंगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हो इस तरीके से डालना है। नीचे यूनिट्स मतलब हमारी क्वांटिटी डालनी है, जितनी भी क्वांटिटी आपको बाय करनी हो आप यहाँ पर डाल सकते हो। फिलहाल मैं एक ही यहाँ पर रख रहा हूँ और नीचे आके यहाँ पर हमें टुडे पे ही रहने देना है। यहाँ पर आपको नीचे आके दो ऑप्शंस मिलते हैं। प्रोडक्ट में हमें दो ऑप्शंस मिलते हैं, इंट्राडे और डिलीवरी। डिलीवरी मतलब लॉन्ग टर्म के लिए खरीदना है, इंट्राडे मतलब इंट्राडे ट्रेडिंग करना है। आप कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो। फिलहाल मैं यहाँ पर इंट्राडे सिलेक्ट कर रहा हूँ और जैसे हम यहाँ पर इंट्राडे सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर हमें ये जो ब्लू वाला कॉलम वाला बॉक्स है यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे हम यहाँ पर क्लिक कर देंगे, आप यहाँ पर देख सकते हो कि ऑर्डर सबमिटेड का नोटिफिकेशन आपको यहाँ पर दिख जाएगा। ये ऑर्डर अभी यहाँ पर सबमिट हो चुकी है। अभी दिन में जब भी प्राइस यहाँ पर 304 पे आ जाएगी, ऑटोमेटिकली ये एक शेयर मेरे लिए धन बाय कर लेगा, ठीक है। तो इतना सिंपल यहाँ पर प्रोसीजर है। होप है आपको इस video से कुछ ना कुछ तो हेल्प मिली होगी। अगर मिली है तो प्लीज इस video को लाइक कर दीजिए, आपके फ्रेंड के साथ trading Community के साथ शेयर कर दीजिए और ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो आज के video में इतना ही रखते हैं। Thank you very much.